नमस्कार, SPN9news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मानसी जायसवाल। और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के घर दिल्ली पुलिस पहुंची है। जी हां, इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, उनके करीबियों और नौकरों से पूछताछ की जा रही है, फोन भी चेक किए जा रहे हैं। जी हां, इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, बृजभूषण शरण सिंह के घर दिल्ली पुलिस पहुंची है। खबर है कि दिल्ली पुलिस ने बृजभूषण सिंह के नौकरों, सुरक्षा कर्मियों और परिवार के कुछ लोगों से पूछताछ की। कई लोगों के फोन भी दिल्ली पुलिस ने जांच करने को ले लिए हैं। सूत्रों का कहना है कि दिल्ली पुलिस रविवार को सुबह पहुंची थी, जिसकी खबर आज सामने आई है। अब तक पहलवानों की ओर से लगाए गए यौन शोषण के आरोपों को लेकर दिल्ली पुलिस एक सौ सैंतीस लोगों के बयान दर्ज कर चुकी है। इस बीच बृजभूषण शरण सिंह को बड़ी राहत भी मिली है। उनके खिलाफ यौन उत्पीड़न के आरोप लगाने वाली नाबालिग पहलवान ने शिकायत वापस ले ली है। इससे भाजपा सांसद पॉक्सो एक्ट के तहत कार्रवाई से बच जाएंगे। यानी कि साफ तौर पर यहाँ पर बड़ी राहत बृजभूषण शरण सिंह को मिलती हुई नजर आ रही है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, दिल्ली पुलिस जो है वो बृजभूषण शरण सिंह के घर पहुंची। अब लगातार उससे पूछताछ की जा रही है, उसके फोन चेक किए जा रहे हैं, उसके करीबियों से यहाँ पर पूछताछ की जा रही है। अब इस पूरे मामले पर आगे आने वाले समय में क्या कुछ अपडेट सामने आता है, ये देखना काफी दिलचस्प होगा। क्या बृजभूषण शरण सिंह अब जल्द ही गिरफ्तार हो जाएगा, क्योंकि सबूत इकट्ठे करना दिल्ली पुलिस ने शुरू कर दिया है। जी हां, आपको बता दें, amit shah से पहलवानों ने मुलाकात की थी, जिसके बाद sakshimalik के बारे में ये बात कही जा रही थी कि उन्होंने अपना नाम वापस ले लिया है धरना प्रदर्शन से, लेकिन उसके बाद उन्होंने इस खबर की पुष्टि करते हुए ये कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये खबर अफवाह फैलाई जा रही है। sakshimalik अभी भी जो है वो धरने में शामिल है और वो पीछे हटने वालों में से नहीं है। साफ तौर पर सभी पहलवानों ने ये बात कह दी कि धरना प्रदर्शन जारी रहेगा, वो केवल नौकरी पर वापस लौटे हैं। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, बृजभूषण शरण सिंह के घर दिल्ली पुलिस पहुंची है। इस बड़ी खबर पर तमाम अपडेट्स हम आप तक पहुंचाएंगे, तब तक आप देखते रहिए SPN9news।